Hello everyone, welcome to Rara आज मैं Lakme Absolute Matte Melt Liquid Lip Color vs Nykaa Matte to Last Liquid Lip Color कर review कर रही हूँ Shade है Kuddy, highly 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 requested video and मैं सभी के नाम नहीं ले सकती अभी but especially जनों ने मुझसे बहुत जादा बोला है पिछले 2-3 दिन में उनके लिए है ये और मैंने वैसे नायका की जो मिष्टी Shade है उससे comparison करके एक वीडियो अपलोड किया था दो दिन पहले आप वो चेक कर सकते हैं अब बात करते हैं कोडी Shade की तो पहले लैक में Absolute के प्राइस के बारे में बात करते हैं ये है 750 रुपे की और 6 ml product quantity है Shade 03 Vintage Pink और इसकी shelf life 2 years है किस proof lipstick है? Transfer proof इसका formula है ये बिलकुल transfer नहीं होती सबसे अच्छी बात इसकी यही है कि ये बिलकुल भी dry होने के बाद बिलकुल भी rough नहीं करती है lips को कहीं न कहीं वो moisturize रहते हैं पता नहीं इसके formula में ये सबसे अच्छी चीज मैंने notice की है और बात करते है NICA की matte to last liquid lipstick की Shade 04 Kudi 4.5 ml product quantity 2 years shelf life and paraben free lipstick है किस proof lipstick है? Transfer proof lipstick है, smudge proof lipstick है इसमें 7 colors all launch हुए हैं इससे पहले 10 shade launch किये गए थे limited edition है अब मैं आपको बता दू कि इसमें जो maharani shade है वो बहुत अच्छा है, misty अच्छा है and कुडी भी अच्छा है और मैं आपको बता दू ये ultra pink shade है by god, electric pink है day में ये बहुत ज़ादा shocking pink shade लगता है lips पर fuchsia pink and अब जो एक shade launch हुआ है jaan and begum वो आप try कर सकते हो तो चलिए मैं आपको अब इसका swatch दिखा देती हूँ जी हाँ, सबसे चीज ये है कि packaging wise naika की lipstick ज़ादा अच्छी है naaki lacme की lipstick और लेकिन पहचान wise जैसे कि अगर आपको search करनी है आपके पास बहुत सारी lipstick है तो आप दोनों ही पहचान कर सकते हो यहां से ये transparent glass जो है इसमें से आप easily पसंद कर सकते हो कि आपकी lipstick कौन सी आपको लगानी है रही बात इसकी तो इसका जो brush है वो इतना cute, beautiful, tiny और comfortable है कि brush के लिए इसको ज़्यादा marks दूंगी मैं आप दिखाती हूँ lacme का brush तो इसका brush बिलकुल नॉर्मल ओर्डिनेरी जो lip balm का जो lip gloss का brush आता था बिलकुल वैसा ही है कुछ extra brushes में कोई effect नहीं किया गया है तो brush इसका as such उतना अच्छा नहीं है price wise lacme high है because formula wise भी मैं lacme को high बोलूँगी because lacme की जो lipstick है वो बहुत ज़्यादा lips को damage नहीं करती lips को damage ही नहीं करती है लेकिन ये extremely dry हो जाती है अब मैं आपको इसका formula दिखा देती हूँ so चलिए इसका swatch देखते है this is electric pink shade kuddy every party के लिए ये बहुत अच्छी है आप party में इस shade को किसी भी dress के साथ लगा करके जा सकती है brides को अगर pink shade पसंद है तो आप इसके साथ जा सकती है लेकिन ये dry करेगा और इसको थोड़ा कम dry करें उसके लिए मैं आपको आपकी help करती हूँ आप इसको apply करने से पहले lips को अच्छी तरीके से जो lip balm आते हैं जो organic के आते हैं कुछ इस तरीके के मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरीके के इससे पहले आप यूनो पांच मिनट मसाज कीजिए lips को मसाज कीजिए अब देख रहे हैं इससे अब जब आप पांच मिनट मसाज कर लेंगे ना आपके lips नॉर्मली इतने hydrated हो जाएंगे उसके बाद आप अपने face को face tissue से clean कर लीजे चितना excess lip balm असपस लग गया हो सारा lip balm पोश लीजे उसके बाद आप ये lipstick अपलाई कीजिए कम dry करेगी और जादा देर तक तिकेगी बहुत अच्छा look देगी बात करते हैं अब लैक में की lipstick की तो मैं अब आपको इसका shade दिखाती हूँ मैंने इसमें nude shade लिया है और बहुत ही जादा rich और creamy फॉर्मिले के साथ ये किस proof lipstick आई है जो की बहुत ही अलग सा formula है इस किस proof lipstick का जियां यू किन सी और एक चीज़ बता दू मैं आपको इसमें paint और oil-oil जैसा जो है वो बह जाता है अगर गर्मी में आप तुरंत इसको अच्छे से shake करके apply नहीं करते हो लेकिन इसका जो lack में का जो formula है वो बिलकुल नहीं बहता जहां जैसे आप settle करेंगे lips पर वैसे ही रहता है जी हां तो आप इन दोनों में अगर मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको highly recommend करूंगी this one lack में absolute matte liquid lip color 10 shade आये हैं इसमें आप इसमें bright red shade ले सकते हैं bright pink कोई shade नहीं आया है bright pink होता तो definitely मैं nude ना लेकर pink shade लेती और अगर इसमें आगे pink shade launch होगा तो definitely मैं वो लेकर के आपको review करके ज़रूर बताऊंगी रही बात lip color की तो आप दोनों देख सकते हैं मुझसे अगर आप पूछेंगे price wise नहीं यह थोड़ी सी expensive है लेकिन इसका formula कमाल का है जैसी कि इसकी समस्या आ रही है मेरे subscribers ने मेरे कहने पर यह purchase की थी because मुझे यह बहुत पसंदाई थी अच्छी lipstick है पारबिन फ्री है बट उनके lips बहुत जादा ड्राइ हो जाते हैं देखिए आप अच्छे तरीके से lip massage करके lip exfoliate करके lip moisturize करके lipstick को apply कीजिए उसके बाद आप दूसरी कोई भी काम कीजिए और अपनी lipstick को dry होने में ट्राइम लगता है अगर आपकी एक से दो मिनिट लगता है तो आप fan के सामने बैट जाएए या fan चला लीजे एसी चला लीजे आपकी lipstick को थोड़ा dry होने दीजे सेटल होने दीजे तो आपकी lipstick कम खराब लगेगी कम dry लगेगी और अगर आपको फिर भी बहुत जादा dry lips की problem हो रही है तो आप moisturizer या lip balm या lip butter लगाने के बाद ही कुड़ी lipstick को apply करें बट ये एक highly pigmented dark shade है नाइका का तो little bit हो सकता dry करें या आपके lips dry हो तो आप पानी पीजिए कोई भी lipstick लगाने से पहले आप एक glass पानी ज़रूर पीजिए दोस्तो दो-तीन मिनट पहले और मुझसे आप उचेंगे दोनों में से आपको highly ये suggest करूँगी long lasting ये है 8-10 गंटे stray करती है ये 12 गंटे stray करने के बाद भी lipstick को dry out नहीं करती है और क्योंकि ये kiss proof lipstick है तोड़ा सा सूखने के बाद जब ये dry होती है ultra matte लगती है लुक एकदम totally change लगता है तो बिल्कुल आप इसको use कीजिए और इसमें आपकी मर्जियोत आप light ले सकते हैं इस lipstick को आप without lip balm लगाए भी लगा सकते हैं because this is very very hydrating formula और ये कोई sponsor वीडियो नहीं है ये मेरे subscribers के problem की वज़े से मैंने ये वीडियो बनाई है और एक चीज और कि इन दोनों में fragrance wise जो lipstick अच्छी है वो लैक में की अच्छी है तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, मेला चरनल रहा है मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए thank you so much और मेरी अधर वीडियो ज़रू देखेगा मैंने और भी बहुत सारी रिक्वेस्टेड वीडियो बनाई है especially lipsticks की, lip balms की and कई BBCC creams की तो अगर आपको अच्छी लगे तो ज़रू बताइएगा thank you so much, bye bye